सभी को नमस्कार, मैं हूं Subhash. आप देख रहे हैं यूट्यूब का प्राचीन कहानियां चैनल को और मैं फिर से हाजिर हूं एक नई वीडियो के साथ में। जैसे कि आप सब लोग जानते हैं, हम अक्सर बात करते हैं स्पिरिचुअलिटी के संबंध में, तो आज की इस वीडियो में भी हम बात करेंगे स्पिरिचुअलिटी के बारे में। और आज हम बात करेंगे सबसे भयानक टॉपिक के ऊपर जिससे हम सब लोग डरते हैं। मतलब मैं आज बात करूँगा मौत के ऊपर। इसमें बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि मौत के पीछे एक सबसे बड़ा हाथ जो रहता है वो भगवान का रहता है। यानी कि आपने अक्सर आए दिन अपने आसपास भी ये देखा होगा, जब भी हमारे परिजन की या हमारे घर पर या आस पड़ोस में जब भी किसी की मृत्यु होती है तो हम आपस में डिस्कस करते हुए पाए जाते हैं कि चलो भगवान ने इसे अपने पास में बुला लिया या भगवान ने इसको उठा लिया। इस तरह से बहुत सारे कथन हमारे आसपास देखने को मिल जाते हैं और हम सोचते हैं कि ये सारी चीज़ें भगवान करते हैं और इसका पूरा का पूरा श्रेय भगवान को जाना चाहिए। लेकिन क्या सच में ऐसा होता है या नहीं होता है? तो आज की इस वीडियो के माध्यम से हम इसी के बारे में बात करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूं कि जो भी लोग मेरी बुक का इंतजार कर रहे होंगे प्योर स्पिरिचुअलिटी का, उनके लिए एक बिल्कुल अच्छी खबर यह है कि हमारी वेबसाइट लॉन्च हो चुकी है, जिसमें W W dot Prachin Kahaniyan dot com पर आप जा सकते हैं। उसमें अभी आप क्या कर सकते हैं, उसमें बहुत अच्छे अच्छे व्लॉग्स हमने लिखना स्टार्ट कर दिए हैं, मैं और मेरी टीम ने। और इसके साथ साथ में आप क्या कर सकते हैं कि उसको एक संदर्भ बना के आप उनको ब्लॉग को पढ़िए, आप उस ब्लॉग को पढ़िए। इतना मैं उस पर बुक पे काम कर रहा हूँ, धीरे धीरे सारी चीज़ें हो जाएंगी। मैं जानता हूँ कि आप लोग बहुत दिनों से बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं, लेकिन सच में मैं बहुत बिजी हूँ और इतना काम है, वर्कलोड बहुत ज़्यादा है, तो धीरे धीरे सारी चीज़ों को कर रहा हूँ। लेकिन मोस्ट प्रोबेबली जल्द से जल्द मेरी कोशिश है कि उस बुक को भी मैं पब्लिश कर दूँ और वो आप सबके बीच में वो आ जाए और आप सारे लोग जितना भी वेट कर रहे हैं और दूसरे सभी लोग Awaken हो जाएँ स्पिरिचुअलिटी में। इसके साथ में मैं ये भी ऐड करना चाहता हूँ कि जो भी लोग मेरी वीडियो देखना चाहते हैं प्लीज़ वही मेरी वीडियो देखें जो लोग स्पिरिचुअलिटी में बिलीव करते हैं। मेरी वीडियो का कोई भी कंटेंट उन लोगों के लिए नहीं है जो किसी एक व्यक्ति को अपना गुरु मान के बैठे हुए हैं और वो सिर्फ उसी चीज़ में ये विश्वास कर चुके हैं कि यही सत्यता है। मैं कभी भी किसी को नहीं बोलता हूं कि मेरी वीडियो पे या मेरी बातों पे विश्वास कीजिए। मैं हमेशा एक बात का अवलोकन जरूर करता हूं जिसके माध्यम से कि आप ये जान पाएं कि जो भी मेरी वीडियो में कुछ अच्छा है उसको आप पिक कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि मेरी बताई हुई बातें बकवास हैं तो प्लीज़ उसको वहाँ पे छोड़ दीजिए। इसलिए मैं बोलता हूँ कि मेरी वीडियो या मेरा कोई भी कंटेंट उन सब लोगों के लिए नहीं है जो किसी एक गुरु को अपना गुरु मान कर बैठे हुए हैं और उसी के पीछे चल रहे हुए हैं। इससे क्या होता है दोस्तों, मैं आपको एक वजह भी बताता हूँ कि हम अपना विकास को रोक देते हैं और हम किसी लोग पे एक अंधविश्वास करने लगते हैं। तो जब हम किसी पर अंधविश्वास करने लगते हैं तो उससे परिणाम क्या होते हैं कि हम एक जगह रुक जाते हैं, स्थिर के उसमें हो जाते हैं। लेकिन हमें आए दिन सर्च करता रहना चाहिए, रिसर्च करता रहना चाहिए, ताकि हम अपने जो जीवन है उसमें आगे बढ़ सकें।
तो चलिए अब मैं आता हूँ अपने वीडियो के टॉपिक पे। जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि आज हम बात करेंगे मौत के ऊपर। वैसे तो हम सब जानते हैं कि हमारे लिए सबसे ज़्यादा जो भयानक कोई चीज़ है वो है मौत। और जब भी किसी की मौत समीप आती है या कोई यहाँ से चला जाता है तो हमारे लिए सबसे ज़्यादा दुखदाई होता है और हम उस मौत का सारा का सारा ब्लेम हमारे अपने परमात्मा के ऊपर मंड देते हैं। क्योंकि हमारी साइकोलॉजी जो ह्यूमन साइकोलॉजी रहती है वो कुछ इस तरह से रहती है कि हमें कोई चाहिए हर जगह किसी न किसी को जिम्मेदार ठहराने के लिए। तो हमारे लिए क्योंकि भगवान है, परमात्मा है, तो सबसे ईजी ऑप्शन रहता है परमात्मा को इसका जिम्मेदार ठहराने के लिए। लेकिन आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको हकीकत से अवगत कराता हूं। दोस्तों, कभी भी कोई भी किसी की भी मौत के लिए हमारे परमात्मा जिम्मेदार नहीं होते हैं। ये एक ऐसा सिस्टम डिजाइन किया हुआ है जो ऑटोमेटिकली रन कर रहा है और हमेशा खुद पे खुद चलता रहता है, क्योंकि परमात्मा के पास में या किसी और के पास में इतना वक्त नहीं है। हम अपने लाइफ साइकिल को खुद से डिजाइन करते हैं। इसके साथ साथ में हमारा जो एक मन है जिसको हम अवचेतन मन के नाम से जानते हैं, वो हमेशा देख रेख करता है कि आप पूरे दिन में क्या कर रहे हो, क्या एक्टिविटी कर रहे हो। तो सारा डेटा को कलेक्ट करना, उसको एनालाइज करना, आपके कैसे कर्मा बने, अच्छे बने या पॉजिटिव बने या कैसे भी बने, निगेटिव है या पॉजिटिव है, उन सबको एनालाइज करके आपके कर्मा के हिसाब से आपकी पूरी लाइफ साइकिल को सेट करने में मदद करता है। तो इसमें आप क्या सोच सकते हैं, देखिए इसमें परमात्मा का कहाँ हाथ है। जो एंजल्स रहते हैं वो आपको रास्ता दिखाते हैं, जो गुरु आत्मा रहती है वो आपको ट्रेन करते हैं कि वहाँ पर कैसे होगा कैसे होगा, ये सारी चीज़ों को लेके आपको बातें बताते रहते हैं। लेकिन इसमें जो एक सुप्रीम पावर है जिसको हम परमात्मा जानते हैं, भगवान, अल्लाह, ईश्वर, व्हाटएवर, जिस नाम से भी आप जानना चाहते हो उस नाम से, तो वो जो रहते हैं उनको इन सारी चीज़ों से कोई मतलब नहीं है। लेकिन हमारी ह्यूमन साइकोलॉजी को सबसे ज़्यादा जिम्मेदार ठहराने में अगर कोई फ़ायदा आता है या मज़ा आता है तो वह है परमात्मा। हम अक्सर अपना सारा दोष उनके ऊपर मंड देते हैं किसी भी चीज़ के लिए। अगर अभी तो हम मौत की बात कर रहे हैं, अगर आपके जीवन में कोई छोटी मोटी घटना भी होती है तो हम बोलते हैं चलो भगवान को अगर यही मंजूर है तो ऐसे ही सही। तो हम पॉजिटिव, मैं ये नहीं कह रहा हूँ सिर्फ निगेटिव, लेकिन हम पॉजिटिव चीज़ों का भी श्रेय उनको ही देते हैं और निगेटिव चीज़ों का भी श्रेय उनको ही देते हैं। दरअसल उनके हाथ में कुछ ऐसा है ही नहीं कि वो आपके लिए कुछ अच्छा करें या बुरा करें, क्योंकि ये सारा एक नेचर का नियम है जो बना हुआ है एक सिस्टम के हिसाब से, वो सिस्टम चलता जा रहा है और ये सिस्टम इसी तरह चलता जाएगा। लेकिन वही है कि हमारी ह्यूमन साइकोलॉजी भी चल रही है और चलती जाएगी। हम आए दिन अक्सर हमेशा अपने भगवान पे या अपने परमेश्वर पे इसका पूरा दोष मानते रहेंगे। लेकिन हकीकत यही है, मैं फिर से बता रहा हूँ कि कभी भी ईश्वर किसी को ना मारते हैं ना जीवित करते हैं। बस आपके कार्मिक अकाउंट और कार्मिक साइकिल के हिसाब से आपका पूरा जीवन मरण चलता रहता चलता रहता। आने वाली वीडियो में हम डिस्कस करेंगे क्या हम सच में मरते हैं या सिर्फ एक भ्रम है या इल्यूशन में हम जी रहे हैं। तो आने वाली वीडियो में इसके ऊपर डिस्कस करेंगे, बने रहिए मेरे साथ में। और प्लीज़ अगर आप स्पिरिचुअलिटी बेस्ड ब्लॉग या कंटेंट या आर्टिकल पढ़ना चाहते हो तो हमारी website W W dot Prachin Kahaniyan dot com पर विजिट कर लीजिएगा। वहाँ पर ब्लॉग आने स्टार्ट हो गए हैं, ऑलरेडी दो ब्लॉग पब्लिश कर चुका हूँ। आने वाले दिनों में और भी ब्लॉग पब्लिश करूंगा। अभी तक के लिए इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much, धन्यवाद।